राजधानी जयपुर में मस्कुलोस्केलेटल सोसाइटी की कॉन्फ्रेंस और वर्कशॉप का आयोजन किया जा रहा है। आपको बता दें कि दुनिया भर से 700 डॉक्टर इसमें शामिल होंगे। मस्कुलोस्केलेटल सोसाइटी कई लोगों के लिए ये वर्ड बहुत नया है। क्या ये वर्ड है और क्या इसके अंदर आता है, जो 700 डॉक्टर इसमें आ रहे हैं वो क्या काम करते हैं, जानेंगे। हमारे साथ डॉक्टर एम पी गोयल और डॉक्टर गौरव शर्मा हमारे साथ हैं। सर, सबसे पहले तो जानना चाहेंगे एक लेमैन की लैंग्वेज में, एक आम आदमी को समझ में आए, मस्कुलोस्केलेटल होता क्या है?
मस्को मस्कुलोस्केलेटल का मतलब मस, मस्कुलो मसल, स्केलेटल मतलब बोन्स। जोन बोन्स की और जो अपनी नसें हैं और जो अपनी मसल्स है, इनकी बीमारी से संबंधित जो भी डिजीजेस हैं उनका जो निदान और उनका जो ट्रीटमेंट है जिस शाखा में करते हैं उसको हम मस्कुलोस्केलेटल ब्रांच कहते हैं।
सर, बारहवीं कॉन्फ्रेंस राजधानी जयपुर के अंदर इसमें आयोजित हो रही है और आपसे बातचीत हुई थी, आपने कहा दो साल से आप इसकी तैयारियों में लगे हुए हैं, तो ऐसा क्या इस कॉन्फ्रेंस और वर्कशॉप में होने वाला है?
इसकी दो साल से तैयारी हम इसलिए कर रहे हैं कि इसके लिए हमें मल्टीपल स्टेशन बनाने पड़े, जिसके लिए कि हमें मल्टीपल वर्कशॉप करने पड़े और लगभग 28 कंट्री, 21 कंट्रियों के 28 इंटरनेशनल डेलीगेट्स आ रहे हैं आ रहे हैं जो कि इसके बारे में सिखाएंगे। तो सब लोगों से कोऑर्डिनेशन करना, जगह मैनेज करना, फिर हमारे कैडेवरिक वर्कशॉप कर रहे हैं तो उसके लिए डेड बॉडीज़ का इंतज़ाम करना, तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें थी जिसको कि अरेंज करना था। और 700-800 लोगों को अक्रॉस द कंट्री और 21 कंट्री से हमारे जो डेलीगेट्स आ रहे हैं, तो ये सब चीज़ें अरेंज करने के लिए हमें एक लंबा समय चाहिए था, जिसके लिए कि डॉक्टर गौरव ने बहुत मेहनत करी है और आई थिंक हम इसमें एक अच्छा सक्सेस पाएंगे।
डॉक्टर गौरव से हम बात करेंगे। सर, सवाल वही है, ट्रीटमेंट जैसे कि आपने बताया पिछले चार पाँच साल से इसकी एडवांस जो टेक्नोलॉजी है वो India में यूज़ होनी शुरू हो चुकी है, तो कितने लोग एक रफ फिगर इससे लाभ पा चुके हैं और ये कितना कॉस्टली है?
ठीक है, सो uh, सबसे पहले तो हम समझेंगे कि पेशेंट के लिए मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम की कोई भी बीमारी के लिए एक ही सिम्टम होता है, मुझे पेन है। स्पोर्ट्स पर्सन के लिए दो सिम्टम होते हैं, या तो मुझे पेन है या ये एक्टिविटी मैं ये कर ही नहीं पा रहा हूँ, inability to do some particular sports और एक्शन। सो या तो आपका muscle, tendon, ligament, nerve, bone या कनेक्टिव टिश्यू कुछ ना कुछ डैमेज हुआ है, उसकी वजह से भगवान ने हमें एक गिफ्ट दिया है, उसका नाम है पेन। सो पेन आपको बताता है, एक रेड वार्निंग, वो कार के डैशबोर्ड पर रेड लाइट जलती है, पेन उसकी तरह है जो आपको सिग्नल देता है कि देर इज़ समथिंग रॉन्ग, आप जाओ इसका इलाज कराओ। बट उस लोग पेन को लोग इग्नोर कर देते हैं, उसमें ऑयल लगा लिया, ये कर लिया। सो फर्स्ट ऑफ ऑल पेन एक वो सिग्नल है कि आपसे कुछ बीमारी है। एक बार ट्रीटमेंट जब होगा, जब नंबर वन, जैसे किसी को नी पेन है, नी पेन के सौ कॉज हो सकते हैं, तो जब तक हम वो पिन पॉइंट नहीं करेंगे कि आपके नी पेन का कॉज ये पर्टिकुलर स्ट्रक्चर है जो डैमेज हो गया है, जब तक वो आइडेंटिफाई नहीं करेंगे जब तक ट्रीटमेंट नहीं हो पाएगा। तो आपने देखा होगा हर कोई ना कोई हर किसी को जानता होगा कि वो पाँच साल से उस पेन से परेशान है, इतनी जगह दिखा चुका है, ये एमआरआई करा चुका है, बट आज तक ठीक नहीं हो पाया। 99% ऑफ केसेस का कॉज होता है कि उसके एग्जैक्ट पेन का कॉज आज तक डायग्नोज ही नहीं हुआ। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है पेन के कॉज का डायग्नोसिस होना, जो कि इस वर्कशॉप एंड कॉन्फ्रेंस में हम मस्कुलोस्केलेटल अल्ट्रासाउंड से सिखा रहे हैं। Eighty, up to eighty percent of all musculoskeletal injuries, sports injuries, joint pains, back pain ultrasound पे ही डायग्नोज हो सकते हैं। और 20, 25, 30 परसेंट डिपेंडिंग ऑन आपकी बोन डैमेज है, कार्टिलेज डैमेज है, उनके लिए एमआरआई बेटर होता है।
सर बीच में मैं आपको टोकूंगा, जैसे आपने बताया कि जो कॉज है, अगर पेन है उसका रूट कॉज अगर हम पता कर लेंगे तो शायद अच्छे से उसका इलाज हो जाए, लेकिन अक्सर हमने देखा है स्पोर्ट्स पर्सन की अगर हम बात हटा दें तो नॉर्मल लोग जैसे पैर मुड़ गया, मोच आ गई, नी पेन है, तो वो जनरली कोई स्लिप हो गया गाड़ी से या कहीं से भी गिर गया, वो जनरली वो एक्सरे कराते हैं और प्लास्टर बांध लेते हैं, मोच आ गई या मांस फट गया जो कॉमन लैंग्वेज में, तो वो गर्म पट्टी बांध लेते हैं।
तो ही ट्रीटमेंट हो पाएगा।
तो ऐसे में उसको ये बताएगा कौन कि आप इसका थोड़ा और एडवांस जांच करा लें?
देखो, अगर आपको कोई भी इंजरी हुई और आपका पेन दूसरे तीसरे दिन से कम होना स्टार्ट हो गया, इसका मतलब आपको जो भी इंजरी हुई थी वो बॉडी अपने आप हील कर रही है, उसको रेस्ट दे दो, वो अपने आप ठीक हो जाएगा। Most of these small injuries हफ्ते भर, दस दिन, दो हफ्ते में ठीक हो जाती हैं और आपका पेन ख़त्म हो जाता है। तो जितनी इंजरी हील होती जाएगी उतना पेन कम होता जाएगा। अगर दो हफ्ते हो गए इंजरी को, आपका पेन फिर भी नहीं जा रहा, आपको परेशान कर रहा है, so it is the time to meet an expert जो आपका सबसे पहले डायग्नोसिस कर सके। या फिर आज ही इंजरी हुई बट पेन इतना सीवियर है या आप चल ही नहीं पा रहे उस पेन की वजह से, इसका मतलब कुछ टूट गया है, तो उस केस में फिर आप उसी स्थिति पे डॉक्टर से मिलें। एक बार डायग्नोसिस कंफर्म हो गया, पूरे वर्ल्ड में कहीं भी चले जाएं, चार ही ट्रीटमेंट पॉसिबल हैं किसी भी स्पोर्ट्स इंजरी, मस्कुलोस्केलेटल पेन के। One is rest and medication, number two is physiotherapy rehabilitation, number three is surgery. ये लगभग आम जनता को, सबको ये तीनों चीज़ों के बारे में पता है। जो एक बहुत बड़ा स्पेक्ट्रम आता है जिसको कहते हैं minimally invasive OPD based interventions, मतलब कोई चीरा नहीं लगता, कट नहीं लगता, बट अंदर की इंजरी को ठीक किया जाता है। वो उसकी एक जो वर्कशॉप है जो हम एसएमएस मेडिकल कॉलेज में कैडेवर ट्रेनिंग कर रहे हैं, उस वर्कशॉप का नाम है मस्कुलोस्केलेटल इंटरवेंशन वर्कशॉप। तो एक ये जो बहुत बड़ा स्पेक्ट्रम जो जो नंबर थ्री पे आता है, तो डिपेंडिंग ऑन नंबर वन आपकी क्या स्ट्रक्चर इंजर्ड है, नंबर टू उसकी इंजरी की डिग्री कितनी है। डिग्री थोड़ी है तो कुछ नहीं, रेस्ट दे दो, बॉडी अपने आप ठीक कर लेगी। डिग्री ज़्यादा है फिजियोथेरेपी करो, और ज़्यादा है इंटरवेंशन करो, ये तो बहुत ज़्यादा है सर्जरी करनी पड़ेगी। तो ऐसा कभी भी नहीं होता कि या तो हम ऐसा कर लेते हैं या वैसा कर लेते हैं। आइडियल हमेशा इन चारों में से एक ही होगा और अ कॉम्बिनेशन ऑफ टू। जब तक एग्जैक्ट डायग्नोसिस नहीं होगा वो एग्जैक्ट ट्रीटमेंट कभी स्टार्ट नहीं हो पाएगा। तो except surgery, musculoskeletal radiologist diagnosis, चाहे वो अल्ट्रासाउंड से बनाना हो, चाहे वो एमआरआई से बनाना हो, चाहे वो सीटी स्कैन से बनाना हो, और आज के एमएस के रेडियोलॉजिस्ट फिजिकल एग्जामिनेशन भी जानते हैं, तो चाहे फिजिकल एग्जामिनेशन से बनाना हो, और अगर उसको बिना सर्जरी इंटरवेंशन से ट्रीट किया जा सकता है तो उसको मस्कुलोस्केलेटल रेडियोलॉजिस्ट ट्रीट भी कर सकते हैं। तो एक्सेप्ट सर्जरी बाकी सब कुछ इस कॉन्फ्रेंस में, एक्सेप्ट फिजियोथेरेपी एंड सर्जरी, बाकी सब कुछ इस कॉन्फ्रेंस में ट्रेनिंग दी जाएगी।
सर एक आखिरी सवाल ये है कि सर्जरी जो ऑप्शन आपने बताया, तीन ऑप्शन पे डायग्नोज के बाद में अपने आप या तो हील हो जाएगा, अपने आप बॉडी ठीक कर लेगी, या फिर आखिरी जो आजकल जो आखिरी है इस वाली चीज़ से पहले सर्जरी लास्ट ऑप्शन था, लेकिन अब सर्जरी के बिना, जैसे आपने बताया कि बिना चीर फाड़ के, बिना सर्जरी के भी इस बरसों पुराने पेन को या इसके रूट कॉज को ख़त्म किया जा सकता है।
अपने आप बॉडी ठीक कर लेगी। हम्म, हम्म।
सब तो कैसे ये होगा, एक तो ये जानना चाहेंगे। और जो जैसे आर्थराइटिस पेन है, सदियों पुराना पेन है, क्या वो मरीज भी सही हो सकते हैं या इसका भी आ, कुछ एक एज क्राइटेरिया या इस पेन की कोई हिस्ट्री है कि भाई इतने साल है तो ही वो ठीक हो पाएगा?
बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मैं इसको बहुत सिंपली एक्सप्लेन करना चाहूँगा। कोई भी किसी चीज़ का रिप्लेसमेंट नहीं है। ऐसा नहीं है कि या तो सर्जरी करा लो या हम ये इंटरवेंशन कर देते हैं। जो पेशेंट सर्जरी से ठीक होगा वो सर्जरी से ही ठीक होगा, बट जिस पेशेंट की डिग्री ऑफ इंजरी उतनी हाई नहीं है कि जहाँ पे कुछ जाके रिपेयर करना पड़े, सूचर मारना पड़े, हड्डी में वापस जोड़ना पड़े, दो हड्डी को वापस में जोड़ना पड़े, तो जिस चीज़ की डिग्री ऑफ इंजरी इतनी नहीं है बट सिम्टम्स हैं जो फिजियोथेरेपी रेस्ट से ठीक भी नहीं हो रहे, तो उस केस में हम musculoskeletal interventions OPD based intervention करते हैं। इन इंटरवेंशंस के अंदर अपने आप के अंदर एक सब कैटेगरी है बहुत बड़ी जो ग्लोबली बहुत फास्ट इवॉल्व कर रही है, उसको कहते हैं रीजनरेटिव मेडिसिन। आपने स्टेम सेल सुने होंगे, बच्चों का कॉर्ड ब्लड सेल आजकल प्रयोग कर रहे हैं, ये सब क्यों कर रहे हैं?
इन सब में देखो, हमारी, आपको कभी चोट लगी है, कट लगा है, आप कुछ नहीं करते, बैंडेज लगाते हो, अपने आप हील हो जाता है, ठीक हो जाता है, राइट? क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर, खुद के अंदर लिवर आधा डोनेशन में ले लेते हैं, बॉडी वापस रीजनरेट कर लेती है। हमारी बॉडी की खुद एक्सीलेंट एक रीजनरेशन कैपेबिलिटी होती है, बट जैसे जैसे हम एज करते हैं वो रीजनरेशन कैपेसिटी स्लो होती जाती है। एक वो कारण है जो ओल्ड एज में छोटी सी चोट लगी बट ठीक ही नहीं हो रही। दूसरा कारण है स्पोर्ट्स पर्सन में चोट लगी, उसको ठीक होने का टाइम ही नहीं दिया, दो दिन बाद ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी, चोट ठीक ही नहीं हुई उससे पहले उसको वापस यूज़ करना चालू कर दिया। तो इन दो केस में ये क्रोनिक इंजरीज में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो क्रोनिक इंजरीज को हील करने के लिए रीजनरेटिव प्रोसीजर्स, जैसे बॉडी के ही अलग अलग सेल्स लेते हैं, उनको सेपरेट करते हैं और इंजरी साइट के ऊपर सोनोग्राफी में देखते हुए उनको जाके इंजेक्ट करते हैं, जो बॉडी के आप ही के सेल बॉडी आप ही की यूज़ करती है और बॉडी को जो अभी तक रिपेयर नहीं कर पा रही थी वो आपकी एक एक्सटर्नल स्टिमुलस, एक्सटर्नल हेल्प से बॉडी रिपेयर प्रोसेस वापस स्टार्ट कर देती है और वो ठीक हो जाते हैं। But then again patient selection बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी किसी चीज़ का रिप्लेसमेंट नहीं है। जिस पेशेंट की कार्टिलेज बची ही नहीं है तो वो रीजनरेट कैसे होगी? तो आपका जो सवाल था कि एज ग्रुप, एज ग्रुप पे डिपेंड नहीं करेगा, डिग्री ऑफ इंजरी पे डिपेंड करेगा कि हम इंटरवेंशन करें, सर्जरी करें, रेस्ट मेडिसिन करें या फिजियोथेरेपी करें। तो वो quantification of injury is the key in deciding हमें कौन सा ट्रीटमेंट करना है। Thank you.
तो हमारे साथ डॉक्टर एम पी गोयल और डॉक्टर गौरव जी, इन्होंने बताया कि मस्कुलोस्केलेटल क्या होता है, किस प्रकार से ये काम करता है और इसके बारे में डिटेल से और समझने के लिए आपको इस कॉन्फ्रेंस और वर्कशॉप में आना पड़ेगा। हम समझ पाएंगे, जान पाएंगे उन डॉक्टर्स के साथ जो 700 डॉक्टर्स जो आ रहे हैं उनके साथ में हम भी शायद हो सकता है थोड़ा बहुत सीख पाएँ और जो इस प्रकार की जो भी इंजरी होती है उसके बारे में और लोगों को भी जागरूक कर पाएँ। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।